गुद मॉर्निंग केड्स, हाओ आर यू, आज हम एवियस का लेशन टू कीपिंग हेल्दी एंड फिट पढ़ेंगे इसमें हम यह देखेंगे कि हम कैसे हेल्दी और फिट रह सकते हैं Before we begin, हम स्टार्ट करने से पहले यह देखेंगे Look at the given pictures, which habits do you think are good for our body discussing class यहाँ picture देखिए, इतरी pictures दे रखिए अब उसमें हमें बताना है कि कौन-कौन सी जो things है वो हमारी body के लिए good है First picture में boy and girl football खिल रहे हैं तो यह हमारे लिए अच्छा है या बुरा है यह हमारे लिए good है क्योंकि खेलने से हमारी body की exercise होती है और हम healthy रहते हैं Second picture में है, जो boy है वो TV देखते हुए खाना खा रहा है तो यह good habit नहीं है हम TV देखते हैं हमें खाना नहीं खाना चाहिए Third picture में boy and girl fruits खा रहे हैं fruits खाना हमारे लिए अच्छा होता है इसलिए यह good for us है यह हमारे लिए good है Now, let us know more about habits that we must follow to be fit and healthy अब हम हमारी कुछ और habits के बारे में पढ़ेंगे जो हमें follow करना चाहिए healthy or fit रने के लिए Now, दादा जी would often play badminton with Mona but today when Mona went to call him he said Oh, oh Mona, my knees are panning I don't think I can play today जो दादा जी थे वो Mona के साथ हमेशा badminton खिलते थे but आज जब Mona उनको बुलाने गई call मतलब बुलाना जब उनको बुलाने गई तो दादा जी ने बोला Oh, Mona, my knees are panning my knees, knees मतलब गुटने और pen मतलब दर्द करना तो मेरे गुटने दर्द कर रहे हैं I don't think I can't play today I can play today मैं एसा सोचता हूँ कि मैं आज खेल नहीं पाऊंगा दादा जी Can I help? Mona asked looking sad Mona sad होके देखते हुए बोली दादा जी, क्या मैं आपके help कर सकती हूँ? Thank you, Mona I have already applied some balm से दादा जी तो दादा जी ने उसको बोला Thank you, Mona मैं मुझसे ये पूछा कि मैं आपके help कर सकती हूँ? मैंने already balm मेरे knees पे मैंने balm लगा लिया है Mona was worried Mona was worried Worried means worry means चिंता करना तो Mona चिंती तो गई, चिंता करने लगी That night she asked her mother Why is दादा जी having knee pen? उसी रात को Mona ने उनकी ममे से पूछा कि दादा जी के जो knee है, जो गुटने हैं वो दर्द क्यों करते हैं? Will I also have body acts when I grow old like him? क्या मेरे मुझे भी ऐसे body में दर्द होगा, जब मैं उनकी तरह बुड़ी हो जाओंगी, उनकी तरह उनकी एज में चली जाओंगी? मोना उसकी ममे से पुछने लगी कि मैं जब बुड़ी हो जाओंगी, जब मैं भी दादा जी की तरह old हो जाओंगी, तब मैं उझे भी ऐसे body में दर्द होगा? उनकी तरह बढ़कर बुड़ी हो जाओंगी, ग्रो मिन्स बढ़ना, ग्रो मिन्स बढ़ना उनकी मोना की ममी ने कहा कि जब हम बढ़ते जाते हैं, जैसे हम बढ़ते जाते हैं, हमारी जो body है, हमारा जो शरीर है, उसमें change मतलब बदलाओ, अलग अलग तरीके के बदलाओ आते हैं, अलग तरीके से बदलाओ आते हैं, उन बदलाओ में कभी-कभी हमें कुछ दर्द और पेन भी होते हैं, बट इफ वी exercise daily and eat healthy food, we can be active and in good health even when we grow old, लेकिन यदि हम exercise daily exercise करें और healthy food खाएं, तो हम active और हमारी जो health है, वो अच्छी रहे सकती हैं, जब हम बुड़े हो जाएंगे, तब हमारी health और अच्छी रहे सकती हैं, और हम भी active रहे सकते हैं, उसके लिए हमको क्या करना होगा, हमें daily exercise करना पड़ेगी, और हमें healthy food खाना What should I do, mommy? asked Mona, Mona ने पुछा कि मम्मी में क्या कर सकती हूँ? You make sure that you exercise daily, आपको आप ये sure होना चीए कि आप daily exercise कर रहे हो, playing outdoors is very good for the body, जो outdoor game होते हैं, जो garden में बाहर खिल जाते हैं, वो games हमारी लिए हमारी लिए हमारी जाएंगे, वोड़ी के लिए very good होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, walking, doing yoga and swimming are also good forms of exercises. Walk means चलना, जो हम चलते हैं, घुमते हैं नाइट में या दिन में वोग लेना, yoga, योगा तो आपको सभी को पता है, योगा करने से और swimming, swimming मतलब तेरना, ये भी हमारी लिए exercise के अच्छे टाइप से, and you must not watch too much of TV, लेकिन एक बात ध्यान रहें, क्या जादा से जादा TV नहीं देखें, बहुत जादा TV नहीं देखें, spend a lot of time on computers and mobile phone, आज के दिनों में, जो बहुत से people है, people means लोग, spend मतलब व्यातित करना, जो spend time, बहुत सरा time computer पे और mobile phone पे खर्च कर देते हैं, they have a lot of problems with their neck and wrist, जब ये लोग बहुत जादा time mobile phone और computers पे खर्च कर देते हैं, तो उनके जो problem होती है, उनकी जो neck, garden में, wrist, wrist means collide, neck means garden, wrist means collide, इसमें बहुत सी problem होती है, it also affects the eyes, sad mummy, ये इससे आखें भी affect होती है, आखों में भी problem होती है, ममी ने कहा कि इससे आखों में भी problem होती है, look at these children, Mona, they play different games in the evening every day, अब ये जो निचे pictures दी गई है, Mona, उसे देखो, देखो, ये बच्चे हैं, जो रोज अलग-अलग game खेलते हैं, शाम में, evening मतलब शाम में, different मतलब अलग-अलग, अलग-अलग games शाम में खेलते हैं, pictures of some children, ममी ने, Mona को ये pictures दीखाते हुए कहा, कि जो ये pictures देखो, इसमें बच्चे अलग-अलग game रोज शाम को खेलते हैं, you must also eat healthy food such as rice, chapati, dals, green leafy vegetables and fruits, आपको हमेशा अच्छा और healthy food खाना चाहिए, जैसे rice, चावल, चपाती, रोटी, दाल, green leafy vegetables, मतलब हरी, पत्तेदार सबजियां and fruits, fruits means fall, the body also needs rest, जो body होती है, शरीर होता है, उसको need मतलब आउशक्ता भी होती है, rest की, rest मतलब आराम की, तो body को आराम करने की भी आउशक्ता होती है, so you must get enough sleep, तो आपको enough मतलब परियाप्त, जो आपको हमेशा अच्छी सी नीन लेना चाहिए, sleep early and get up early, early मतलब जल्दी, जल्दी सोय और जल्दी उठे, if you follow these habits, you will be strong and healthy, even you become old like your daddy, a date Mona's mother, उनकी ममी ने, मोना की ममी ने कहा, कि अगर आप जल्दी सोते हैं, जल्दी उठते हैं, और अच्छे से खाना खाते हैं, तो ये habits, अगर, ये habit means आदत, और follow means अनुसरन करना, तो आप जो ये habits को, अच्छे आदतों को follow करते हैं, तो आप, आपकी दादी की उम्र की हो जाओगी, जब आप दादी के जैसे बन जाओगी, तब भी आप healthy और fit रहोगी, मोना की ममा ने ये कहा, इसलिए हमें हमाशा healthy खाना खाना चाहिए, टीवी जाओगी, झाल झाल